नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel पर। तो मैं आप लोगों के सामने फिर एक नई वीडियो लेकर आ गए हैं। ये देख लीजिए, ये ट्रैक्टर से चलने वाला ऑयल स्पेलर है और आटा चक्की लगा हुआ है। ये गांव-गांव जाकर आप आटा पीस सकते हैं और तेल पेर सकते हैं। ये बहुत ही फिनिशिंग द्वारा मशीन बनाई गई है और इसमें अट्ठाईस पट्टी का ऑयल स्पेलर है और 20 इंची का आटा चक्की लगा हुआ है और ये टूल बॉक्स लगाया गया है। और सबसे ख़ास बात तो यह है कि आपको अगर स्पेलर का काम है तो आप स्पेलर चला सकते हैं, अगर आपका चक्की का काम है तो आप चक्की को चला सकते हैं। इसके लिए ये एडजस्टर लगाया गया है और ये आइसर एक सिलेंडर से चलेगा। तो ये भाई साहब जो मशीन लेना है इनसे हम बात करना चाहते हैं। भाई साहब थोड़ा इधर खड़े हो जाइए। नमस्कार भाई जी, क्या हाल चाल है?
नमस्कार भाई, बढ़िया है।
तो आप, आपको कैसे संपर्क हुआ यहाँ पे?
फ़ोन द्वारा हुआ है।
फ़ोन द्वारा। तो इससे पहले से भी हमारी मशीन रखे हुए हैं ना आप, बढ़िया चल रही?
जी, बढ़िया चल रही है।
तो कितनी मशीन ले जा चुके हैं यहाँ से?
ये चौथी मशीन है।
चौथी मशीन है, बढ़िया चल रही?
बढ़िया चल रही है।
तो आप कब ऑर्डर किए थे मशीन को?
आज हो गए चार पाँच दिन।
चार पाँच दिन हो गए।
जी।
तो आपका कौन सा ज़िला लगता है आपका?
सीतापुर।
सीतापुर ज़िला लगता है। कौन सा गांव लगता है आपका?
अकसोहा।
अकसोहा गांव लगता है। अच्छा जी, तो एकदम मस्त चल रही है हमारी मशीन, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं?
कोई दिक्कत नहीं, बढ़िया चल रही है।
एकदम। और तो आपने क्या क्या फिट करा है इसमें? कितने पट्टी का कोल्हू और कितने इंची का चक्की?
बीस इंची चक्की है, अट्ठाईस पट्टी कोल्हू है।
अट्ठाईस पट्टी कोल्हू। तो आपके सामने अभी चलाकर दिखलाए हैं, तो बढ़िया चल रही? तो आप किसान भाई को क्या बोलेंगे कि कहाँ की मशीन खरीदे?
बढ़िया चल रही है। बताएंगे रानी कटरा की खरीदी है उमर भाई।
रानी कटरा, मोहम्मद उमर की।
जी।
जी चलिए, तो ठीक है। आप, आपका नाम क्या है?
नंदूराम।
नंदू राम। तो आप इन्हीं राजेश भाई के गांव में रहते हैं या अलग रहते हैं?
रहते तो अलग हैं।
तो आप अपने गांव का नाम बताइए, तो मुलाकात करने आएंगे किसान भाई।
भेटना कला।
कौन सा?
भेटना कला।
भिड़ना कला आपका गांव का नाम है।
जी।
चलिए ठीक है, ठीक है भाई। तो ये आप आइसर एक सिलेंडर से चलाओगे?
जी।
जी, ये आइसर एक सिलेंडर नया ट्रैक्टर लेकर आए हैं, ये ट्रैक्टर से चलाएंगे। और इसमें अभी पत्थर नहीं पड़ा हुआ है, अभी पत्थर ये घर पे डाल लेंगे। और इसमें ये एडजस्टर लगाया गया है, जैसे आपका चक्की का काम नहीं है तो ये आप यहाँ से ये जो है फ्री वाला सिस्टम, ये यहाँ से वो कर सकते हैं। और ये काफ़ी जगह दी गई, आप आराम से सामान वगैरह रख सकते हैं। अभी इनके पास हमारी तीन चार मशीनें हैं, तो उसका एक्स्ट्रा एक पत्थर लिए हुए हैं भाई। और ये बीस इंची का आटा चक्की है। और सबसे ख़ास बात तो यह है कि आप एक ही तरफ से दोनों काम कर सकते हैं, एक ही तरफ से सरसों पेर सकते हैं और एक ही तरफ से आटा पीस सकते हैं। ये देख लीजिए, ये पीटो साहब द्वारा चलेगा और ये सेफ्टी बॉक्स लगाया गया कि कोई ख़तरा ना हो। तो भाई लोग अगर मेरे चैनल पर नए नए आओ तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और किसी भाई को अगर ये आटा चक्की के बारे में या ऑयल स्पेलर के बारे में अगर जानकारी लेना है तो हम डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल देंगे, आप संपर्क कर लीजिएगा।
तो ये भाई सीतापुर ज़िले के मशीन लेने आए हैं। ये हमारी लगभग चार पाँच मशीन ले जा चुके हैं और बता रहे हैं बढ़िया ठीक ठाक चल रही है। अगर आप लोग वहाँ से वीडियो देख रहे हैं तो इनके ये अक्सोहा गांव शायद बताए हैं, तो वहाँ पे जाकर इनसे मुलाकात कर लीजिएगा। और भाई लोग वीडियो अच्छी लगी हो तो लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा भाई। और हमारे चैनल पर जो नए भाई आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हमारे सब्सक्राइब करने में और लाइक करने में कुछ नहीं जाता भाई, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि हम जो वीडियो डालें तो सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे और वीडियो आप लोग देख सकें।
इकहत्तर में इकहत्तर ले लो यार।